दोस्तों, जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र बनाने के लिए भारत सरकार के द्वारा एक नई पोर्टल की शुरुआत की गई है। अब आपका इस पोर्टल के माध्यम से ही जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र आप बना पाएंगे। इससे पहले जो पोर्टल था जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र बनाने का, उससे मिलता जुलता बहुत सारा फ्रॉड वेबसाइट बना दिया गया था। इससे जो है बहुत धोखाधड़ी होने लगा। तो इसको देखते हुए सरकार के द्वारा जो है नया पोर्टल को लॉन्च किया गया है। आज जो हम जिस पोर्टल के बारे में बता रहे हैं वो सरकार के द्वारा जो है नया लॉन्च किया गया है। तो इससे आपको कोई स्कैम या कोई गलत या कोई फर्जी प्रकार का सर्टिफिकेट नहीं बन पाएगा। आप इससे जो भी बनाएंगे वो सही और सत्य बनेगा। और साथ ही साथ जो है अभी इसका आईडी और पासवर्ड मिलने का जो प्रक्रिया है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप इसमें जो है अपना आईडी पासवर्ड खुद से बना सकते हैं। और यदि आप इस पर आईडी पासवर्ड बना लेते हैं तो आपके पास जितने भी कस्टमर आते हैं तो आप उन सभी का जो है जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र बना के दे सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि आप, आप इस पोर्टल पे अपना लॉगिन आईडी और पास, पासवर्ड किस प्रकार से बना पाएंगे। तो हमेशा की तरह यदि वीडियो पे नए हैं तो वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब। तो वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, आप लाइव देख पा रहे होंगे ये जो साइट है सरकार के द्वारा नया लॉन्च किया गया है बर्थ और डेथ रजिस्ट्रेशन का। तो इसी पोर्टल के माध्यम से जो है आप किसी भी व्यक्ति का बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट बना सकते हैं, जिसका यूआरएल जो है इस प्रकार से है D C dot C R S O R G I dot G O V dot I N slash C R S. और इस साइट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और आप आसानी से इस साइट पे डायरेक्टली आ सकेंगे। तो अब जो है आपको इसी पोर्टल के माध्यम से जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र बना सकेंगे। तो सबसे पहले जो है आपको इस पोर्टल में एक आईडी क्रिएट कर लेना होगा। उसके लिए जो है आपको यहाँ लॉगिन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाता है जनरल पब्लिक, इस पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस पे आईडी क्रिएट कर लेंगे तो यहीं से आपको लॉगिन करके सारा काम करना है। अभी तो हम आपको इस पोर्टल पर आईडी किस प्रकार से क्रिएट करना है वो बता रहे हैं। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है साइन अप का। इस साइन अप के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ आपको फर्स्ट नेम टाइप करना है और नीचे आपको मिडिल नेम टाइप करना है।
और इसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम टाइप करना है और यहाँ आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर ले। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ऊपर यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलता है, इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया। यदि आप इंडिया से बिलोंग करते हैं इन इंडिया पे टिक करना है और यदि इंडिया से बाहर में रहते हैं आउटसाइड इंडिया पे टिक करना है। तो हम जो है इंडिया से ही बिलोंग करते हैं, तो इसलिए जो है हम यहाँ इंडिया पे इन इंडिया पे टिक कर लगाएंगे और यहाँ पे पहले स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, आप जो भी स्टेट से हो, जो भी डिस्ट्रिक्ट से हो। इसके बाद यहाँ पे आपको सब डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिल जाता है और इसके बाद यहाँ पे अपना विलेज सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे अपना विलेज नेम और इसके बाद यहाँ पे अपना पिन कोड। इसके बाद आपको जो है नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ आधार नंबर टाइप करना है और इसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी और इसके बाद इसका टर्म एंड कंडीशन पे टिक करना है और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ एक आपको मोबाइल नंबर टाइप करना है और उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो आपने जो मोबाइल नंबर दिया है उस नंबर पे एक ओटीपी आया है, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। जब मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है तो इस प्रकार का जो है ग्रीन टिक लग जाएगा और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं इसमें जो है ग्रीन टिक लग गया है, इसमें भी टिक लग गया है और इसमें भी टिक लग गया है और एक अभी जो है बाकी है। तो इसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी टाइप करना है। ईमेल आईडी टाइप करने के बाद यहाँ आपको जो है ये कैप्चा को जोड़ के टाइप करना है। ईमेल आईडी और कैप्चा डालने के बाद आपको स्किप एंड रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो है आपका रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया कंप्लीट हो जाता है और उसके बाद जो है आपको लॉगिन पे आना है और यहाँ जनरल पब्लिक पे क्लिक करना है और फिर से जो यहाँ आपको लॉगिन होने के लिए आप यहाँ मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दोनों में से कोई एक दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो है आपको कैप्चा को जोड़ के टाइप करना है। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है और फिर से मोबाइल पे एक ओटीपी आया है, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद इस प्रकार का जो है डैशबोर्ड खुल के आ जाता है। यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है बर्थ का, डेथ का और स्टिल बर्थ का। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप इस पोर्टल पर आईडी किस प्रकार से आपको बनाना था और बहुत जल्द फिर से हम आपको दूसरा वीडियो बना करके चैनल पे दे देंगे। Birth certificate किस प्रकार से ऑनलाइन करना है, डेथ सर्टिफिकेट किस प्रकार से ऑनलाइन करना है और साथ ही इस पोर्टल का यूज कैसे करना है, सारा चीज़ नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा।
दोस्तों, आपने देखा, मैंने आपको जन्म प्रमाण पत्र और डेथ प्रमाण पत्र बनाने के लिए जो नया पोर्टल लॉन्च हुआ है उस पर आईडी किस प्रकार से क्रिएट करना है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो हमने आपको बताया। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।